हाई गाईज दिस अन्जुम हेर विल्कम बैक टो माई चैनल कैसे आप सब लोग उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे मेरी दुआए हमेशा ही आप सब लोगों के साथ हैं तो गाईज हम आए हैं यहाँ पर मारकेट और यह है पेडों की मंडी यहाँ पर पेड बहुत जादा बिकते हैं और यह लगती है नाखास के आगे यह गंग में और संडे के दिन यहाँ पर पेड काफी सस्ते मिलते हैं 20-25 रुपे से स्टार्टिंग है पेडों की यहाँ पर तो लाइफ में लग रहा है आजकल कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा है तो इसके लिए सबसे ज़रूरी है कि आपको बिजी रखें तो मेरे पास बिजी रखने के बहुत सारे आप्शन है जिसमें से गार्डिंग हुई है गाईज मेरे वो सबस्क्राइबर जो मेरे व्लॉक्स को रेगलरली देखते हैं वो ही जरूर जानते होंगे कि मुझे गार्डिंग का शौक है और टाइम मिलने पर गार्डिंग मैं जरूर करती हूँ तो मुझे टाइम इतना जादा मिल नहीं पाता है क्योंकि स्कूल है घर है उसके बाद वीडियो बनाना है और सबसे लास्ट में गार्डिंग के लिए टाइम निकलता है तो कभी भी जब छुटी होती है और टाइम मुझे मिल जाता है तो मैं अपना शौक पदरूर पुरा करने कोशिश करती हूँ तो मैं आगे थी यहाँ पर कुछ पेड़ लेने क के लिए क्योंकि इदर मैंने काफी दिनों से पेड़ों की देख भाल नहीं की और मेरे बहुत सारे पेड़ सूख गये थे इदर गर्मी की वज़े से अब बारिश आई है तो पेड़ फिर से सही हो रहे हैं तो मुझे लगा कि सबको सही करना चाहिए जाड़ा आते आते मैं लास्ट एयर की तरह मैं अपने पेड़ों को फिर से रिवाइब कर लूँगी और बहुत अच्छे से मैनेज कर लूँगी तो गाई मुझे ऐसे फ्लावरिंग प्लांट पसंद हैं जो खुश्बू वाले हों जैसे गुलाब है बेला है रात की रानी है चमपा है चमेली है तो ऐसे ही पेड़ मिड़यां लगे भी है और मैंने जो लिए थे आज वो भी इसी तरह के पेड़ मैने लिए थे तो मैंने दो-तीन गुलाब लिए थे उसके इलावारा रट की रानी लिया था और हर सिंघार लिया था मैंने जो कि फर्स टाइम लिया था और इस सरा से मैंने कई सारे पेड लिये थे और कुछ खाद भी ली थी पेड़ों में डालने वाली वो भी यहाँ पर मिल रही है तो गाईज आज कल स्कूल में चुट्टी चल रही है मुहरम की और रक्षबंधन की तो इसलिए मुझे यह best option लगा कि मैं टाइम का अच्छे से यूज करूँ पहले मैं नरसरी से प्लांट्स लेती थी लेकिन फर्स टाइम मैंने यहाँ से लिये है और मुझे लगा यहाँ पर काफी सस्ते है नरसरी से के देखते यहाँ पर सस्ते मिल गए मुझे तो मेरा काम हो गया था और मैं यहां से घर के लिए वापस निकल आई थी तो छुट्टी की मॉर्निंग का एक बहुत अच्छा यूज था ये और मॉर्निंग में आने पर यहां पर बहुत सस्ते बेपिल जाता है जो भी सामान आपको लेना हो तो ये मार्केट ऐसी है क अगर आप सुपा जल्दी आ जाएं तो बहुत जल्दी और अच्छी शॉपिंग हो जाती है तो गाइस अब हम पहुच चुके हैं घर अपने तो आई हम आपको दिखाते हैं मेरे छट पे पेड़ों का क्या हाल है मेरे पास कच्छी जमीन है नहीं और इसलिए हमने गंबलो जो है वो हमारे अभी भी सही है और उनको जो है वो खाद बगएर डाल कर ही सही हो जाएंगे वो तो इस तरह से ये है हमारे पेड़ों का हाल और इसके अलावा मुझे गंबलों को भी पेड़ों करना है वो भी हम आपको दिखाएंगे तो ये है हमारा सुबा का नाश्ता उ हमारी बन रही है चाय और चाय के साथ ही हम बना रहे हैं सबजी और रोटी और ये मेरी रोटी भी बन रही है देखिए और साथ में मैंने बनाई है सबजी तो ये गरम गरम नाश्टा आज का रेडी है तो गाई मेरे हस्बिन रोज रोज पूरी या प्रठा खाते नहीं है तो मारा नाश्टा जल्दी जल्दी रेडी होते हुए और उसके बाद में हम सब ने आज साथ में बैठके नाश्टा किया था क्योंकि छुट्टी थी इस वज़े से तो गाईज नाश्टे के बाद मुझे मशीन भी लगानी थी, कपले धोना थे वापते भर के, उसके अलावा मुझे कुछ पेड़ों को टाइम भी देना था उसके अलावा मुझे दिन में कुछ और जरूरी काम भी ने प्टाने थे तो इसलिए जल्दी जल्दी अपना मैनेज कर रहते हैं और टाइम मैनेजमेन एक बहुत भी नहीं सकता तो अब इस वीडियो को करते हैं यहीं पर एंड मिलते हैं नेक्स वीडियो में प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें और थैंक यू फो वाचिंग मै वीडियो